आज का आजाद सिपाई अखबार आपने पढ़ा क्या? बढ़ते रहीए अपना लोग प्रियत दनिक अखबार। आजाद सिपाई नमस्कार आजा सिपाही के प्राइम बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ राहूल संग आज की प्राइम की प्रमुक खबर कुछ इस प्रकार है 1418 करोड काटे जाने पर बिफरी राजी सरकार हेमत ने कहा केंदर की घिनावनी साजश रामिश्वर उराओं ने कहा कि केंदर का रवया पक्षपात पून दूसरी खबर समर्थकों के घर पर फाइरिंग के बाद धुलू महतों का उपेन चैलेंज रात के अंधेरे के बजाए दिन के उजाले में मुकाबला करें धुलू समर्थकों और आजसू में तनातनी तीसरी खबर अब दुमका में आदिवासी बच्ची से गैंग रेप फिर हत्या जीम हेमत ने डीजीपी को दिया सक्त कारवाई का निर्देश रगवर दास ने कहा कि बच्ची से लेकर साधवी भी सुरक्षित नही चौथी खबर सहिब गंज में गैंग रेप और मडर पर गरमाई राजनिती शनिवार को जाएगी भाजपा की उचिस्तरियटी पांचवी खबर चत्रा में नकसलियों ने मचाया तांडव कई गाडियों में लगाई आग की तोड़ फोड और फाइरिंग चटी खबर खुल गया बाबा बासुकी नाथ धां श्रधालू अरधा से कर रहे जलारपण आईए अब सुनते हैं खबर विस्तार से मुख्य मंत्री हेमन सुरेन केंद्र सरकार के रवये से नाराज है वो केंद्र सरकार द्वारा डिविसी की बकाया राशी जार्खन के रवयाई खाते से करीब डेड़ हजार करोड रुपए काट किये जाने से नाराज है हमन सुरेन ने इस कदम को जार्खन के खिलाफ घिनोनी साजिश बताया है उन्होंने कहा है कि कुरोना से लड़ाई लड़ते हुए पहले से ही राजी को आथिक परिशानी जिलनी पड़ रही है GST मद का करीब धाई हजार करोड रुपए पहले से ही केंद्र ने रोक रखा है उस पर से अब DVC की बकाया राशी को लेकर राजी का जो हिस्सा RBI के पास जमा था उसे भी केंद्र ले रहा है CM ने कहा कि हकीकत यही है कि पुर्वे की सरकार ने 2017 में एक त्री पक्षिय समझौते के तहट ही सहकारी संगवाद के बुन्यादी धाचे को नश्र करने की नीव रखी थी ऐसा कर केंद्र घिनोनी साजिश रच रहा है इधर डिवी सी के बकाया का 1470 करोड की राशी केंद्र दुवारा काटे जाने पर कॉंग्रिस ने भी कड़ा एतराज किया है वित्यमंत्री डॉक्टर रमिश्वर उराव ने कहा कि हमने राशी नहीं काटनी को लेकर आगरह किया था लेकिन केंद्र नहीं माना राशी के साथ केंद्र का यह पक्षपात वाला रवया है यह राशी के विकास पर प्रहार है और आदिवासी राशी के साथ खिलवार है उन्होंने बताया कि जनवरी में भी केंद्र पैसा काटेगा पैसा काटनी की धमकी पहले ही केंद्र ने दी थी हमने पत्र लिख ऐसा नहीं करने को कहा था बताते चले कि डिबीसी की बकाया राशी की वसूली को लेकर दिये नोटीस के आलोक में किंद्र ने राजी के आरबियाई खाते से करीब 1418 करोड रुपे काट लिये हैं यह राशी पहले किस्त के रूप में है अब नज़र डालते हैं आज की दूसरी प्रमुक खबर पर बाग मारा विधायक बाश्चित्र के लोयबाद एरिया के एकड़ा में विधायक धुलू महतो के प्रतिनीधी दिनेश रवानी और उनके समर्थक शिवा दास के घर पर गुरुआ राद, गुली बारी और बंबाजी हुई अपराध्यों ने विधायक प्रतिनीधी और उनके समर्थक के घर के दरवाजे पर कुलहडी से वार भी किया पधर बाजी भी की गई आशंका जताई जा रही है कि वचस्व कायम करने और दहशत फैलाने के उदेशे से फाइरिंग और बंबाजी की गई है घटना की सूचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस को तेरा गोलियों के खोके दो जिंदा गोली और बंब के अवशेस मिले हैं बताया जा रहा है कि अपराध्यों ने 30 से 40 राउन फाइरिंग की है घटना की सूचना पाकर विधायक धुलू महतो शुकुरवार सुभग घटना इस्थल पर पहुचे उन्होंने कहा कि कायरों की तरह रात के अंधेरे में घटना को अंजाम दिया गया है हिम्मत है तो दिन के उजाले में आकर मुकाबला करें उन्होंने कहा कि जिले में विधी विवस्ता की स्थिती लचर है इसके लिए जिला प्राश्चासन और पुलिस भेज जिम्यवार है बताया जा रहा है कि वाजेपुर कोलियरी डंप में कबजा कोलेकर आजुसू जिला धर्ष मंटू महतो और बागमारा विधाई धुलू महतो के समर्थकों के बीज पिछले तीन महिने से टकराव हो रहा है घटना को इसी से जोड़ कर देखा जा रहा है लोयाबाद एरिया के एकड़ा में मंटू महतो के समर्थक जादा जबकि धुलू महतो के समर्थकों की संख्या कम बताई जा रही है रात करीब दस बजे शिवा दास और करीब दो बजे दिनिश रवानी के घर पर गोलिबारी और बंबाजी हुई इसका रोप मंटू महतो के समर्थकों पर लगाया गया है अब नज़र डालते हैं आज की तीसरी प्रमुक खबर पर दुमका के रांगड थाना श्यत्र में 12 साल की बच्ची के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि पिडिता पांचवी क्लास की छात्रा थी वह गाउं के ही मध्य विद्याले में पढ़ती थी पुलिस मामली की जांच परताल में जुड़ गई है आरोपियों की तलाश जारी है मामला भाल सुमर पंचायत के ठाड़ी गाउं का है शुक्रवार की सुभा आदिवासी छातरा टूशन पढ़ने के लिए साइकल से घर से निकले थी काफी देर तक घर नहीं लोटने के बाद परिजनों ने उसकी तलाश की इसी दोरान उसके पिताने गाउं के बाहर सड़क किनारे बेटी की साइकल खड़ी देखी फिर उन्होंने बेटी को आसपास तलाशा काफी देर बाद सड़क किनारे जाड़ियों में उनकी बेटी का शव देखा ग्रामिलों ने मामले की सूचना पुलिस को दी घटे सेल पर पहुची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर जाँच परताल में जुट गई है फिलहाल पुलिस मामले के हर एक पहलू की जाँच कर रही है दुमका एसपी अंबर लकड़ा ने बताया ये प्रतम दृष्टिया गैंगरेप कर बच्ची की हत्या का मामला सामने आ रहा है पुलिस नारुपियों की गिरफतारी के लिए सघन छाप इमारी कर रही है बतादेंग की संथाल प्रग्रामें एक सब्ताह में गैंगरेप के बाद हत्या की या दूसरी वारदात है इससे पहले सहब गंज में पिछले शुक्रुवार को ही एक नावाली के साथ गाउं के ही पाँच लड़कों ने गैंगरेप कर हत्या कर दी थी मुख्य मंत्री हेमन सुरेन ने इस मामले में डीजीपी को सक्त कारवाई कर सुचित करने का निर्देश दिया है साथ ही इस अभी जिला प्राशासन एवं जिला पुलिस को ऐसे घ्रिणेत मामलों की जाँच कर फास्ट रैक कोड के माध्यम से दोश्यों को सक्त सक्त सजा दिलाने का अदेश दिया है उदर भाश्पा के राश्टोय उपाध है रगवरदास ने कहा कि राज़ी में चार साल की बच्ची से लेकर साधवी तक सुरक्षित नहीं है पहले साहिब गंज अब दुमका मेना बाली के साथ गैंग रेप के बाद हत्या कर दी गई अपराध्यों का मनुबल काफी बढ़ा हुआ है राज़ी में दुशकर्म और बच्चियों की निर्ममता से हट्या की घटनाओं में वृध्धी हो गई है अब नज़र डालते हैं आज की चौथी प्रमुक खबर पर साहिब गर्ज में सामोहिक दुशकर्म के बाद किशोरी की हत्या के बाद ग्रामिन आरोपियों को कड़ी सजा देने की मांग कर रहे हैं मृतिका के गाउं में विभेन राजनितिक दल के नेताओं और आसपास के लोगों का आना चाना नका हुआ है हाला कि इस घटना की विरोध में कोई सड़क पर नहीं उत्रा लेकिन इस मुद्धे पर राजनितिक गर्म है भाशपा हेमन सरकार को घिरने में जुटी है वहीं जामुमो भाशपा पर दोहरी मीती का आरोप लगा रहा है इस मामले की जाँच परिजनों को सांतवना एवं आर्थिक सहयोग देने के लिए शनिवार को भाशपा की उचिस्तरिया टीम वहां जाएगी इसमें दुमका सांसद सुनिल सोरेन, राज्च सबा सदस समिर उराउं, पुर्वा आईजी अरुन उराउं शामिल रहेंगे इसमें दुर्षकर्म की घटनाओं में अप्रत्याशित विर्धी हुई है, केवल सुन्दर पहाडी प्रखण में चार घटनाएं हुई है, मुखे मंत्री को इसे संग्यान में लेना चाहिए हेमलाल मुर्मु के गाउं में जाने की सूचना मिले के बाद, जामुमो जिला केमिटी के पता दिकारी भी वहाँ पहुचे और पेड़ित परिवार का कुशल छेम पूछा, साथी हर संभव सहयों का श्वासन दिया मामले में तवरित कारवाई पर पुलिस की सहराना की, इनने निताओं ने कहा कि हेमन सरकार में भी इतनी जल्दी कारवाई संभव है बरहेट विधायक हेमन सुरेन के प्रतिनीधी पंकर जुमिश्रा ने कहा कि उतर प्रदरिश की घटना पर भाजपा चुप है लेकिन यहां शोर मचा रही है, पार्टी की दोहरी निती को जिनता जान चुकी है, नबाली के साथ हुए सामोही के दुर्शकर्म पर भाजपा राजमिती कर रही है अब नज़र डालते हैं, आज की पांशवी प्रमुख खबर पर चत्रा के पिपरवार ठाना श्वेतर अंतरकत सिसियल के बचरा रेलवे साइडिंग में नकसलियों ने तांडव मचाया नकसलियों ने साइडिंग पर पहुच कर तोड़ पोड फाइरिंग की और कई वाहनों को आग के हवाले कर दिया घटना की जानकारी मिलते ही स्पी टंडवा स्डिपो दलबल के साथ मौके पर पहुचे बताया गया कि उग्रुवादियों ने साइडिंग पहुचते ही तवतोड फाइरिंग शुरू कर दी फाइरिंग होते ही सिसियल कर्मी और मजदूर भाग खड़े हुए इसके बाद उग्रुवादियों ने मौके पर खड़ी गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया घटना के बाद पूरे इलाके में दहशत का महौल है एसपी रिशब जहा ने कहा कि घटना के हर पहलू की जाँच की जा रही है घटना को अंजाम देने का शक पीलेफाई नेकसली उपर किया जा रहा है क्यूंकि पुर्व में भी पीलेफाई नेकसली ने साइडिंग के काटा घर पर बंफेकर दहशत फैलाया था अब नज़र डालते हैं आज की छठी प्रमुख खबर पर विश्व प्रसिध बाबा बासुकिनाद धाम शुक्रवार्थ से शधालू के लिए खोल दिया गया है शधालू अर्धा के माध्यम से जल अरपन कर रहे हैं देवगर के तरह बासुकिनाद धाम में भी अर्धा अलग जाने से शधालू सहित स्थानिय पंडा पुरोहित और दुकानदारों में काफी खुशी देखी जा रही है दरसल आठ अक्तूबर से पुरे देश में शधालू के लिए मंदर खोली जाने के बाद बासुकिनाद धाम में शधालू के दर्षण के लिए कोई डील नहीं दी गई थी ओन्लाइन रिजिशेशन के माध्यम से दिन भर में 160 शधालू ही बाबा बासुकिनाद का दर्षण कर पाते थे देवघर की तरह बासुकी नात में भी अर्धा लगाने की मांग पंडा पुरोहित सहित स्थान या दुकांदार लगतार कर रहे थे बीते दिनों उन्होंने इसे लेकर प्रदर्शन कर प्रशासन को अल्टिमेटम भी दिया था उनकी मांग को देखते हुए मंदिर प्रशासन देवघर की तरह यहां भी अर्धा के माध्यम से प्रते दिन एक हजार अश्रधालों को दर्शन कराने की अनुमती प्रदान कर दी है इसके साथ ही कुरोना के सभी नियमों का पालन का निर्देश भी दिया गया है कुरोना के नियमों का पालन नहीं करने के बाद फिर से पुराना नियम लागू कर दिया जाएगा आज के आजास सिपाही के प्राइम बुलेटिन में बस इतना ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोग प्रिया दैने का खबार आजाद सिपाही और हाँ आप हमारे इस योट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद